पाठ्यक्रम का संकुचित अर्थ नैरो मीनिंग ऑफ़ करिकुलम जिस प्रकार संकुचित अर्थों में शिक्षा से तात्पर्य उस ज्ञान से है जो बालक स्कूल, कॉलेज या विश्वविद्यालय से प्राप्त करें या शिक्षा का आदान प्रदान चार दीवारी के भीतर रहकर करें। शिक्षा की एक निश्चित विधि द्वारा ही शिक्षा प्रदान की जाए, इसकी एक निश्चित कालावधि या सीमा हो, उसी प्रकार संकुचित अर्थ में पाठ्यक्रम भी केवल विभिन्न विषयों के पुस्तकीय ज्ञान तक ही सीमित होता है। अब हम देखेंगे पाठ्यक्रम का व्यापक अर्थ। शिक्षा के व्यापक अर्थ के अनुसार ये समस्त संसार शिक्षा का क्षेत्र है और प्रत्येक व्यक्ति बालक, युवा, वृद्ध, स्त्री, पुरुष सभी शिक्षार्थी हैं। वे सभी जीवन पर्यंत कुछ ना कुछ सीखते हैं, अतः व्यक्ति का सारा जीवन ही उसका शिक्षा काल है। शिक्षा प्राप्त करने व प्रदान करने का कोई निश्चित स्थान नहीं होता, ये सर्वत्र ही हमें किसी न किसी रूप में प्राप्त होती रहती है। इसके अंतर्गत सिखाने वाला व्यक्ति भी सीखने वाले व्यक्ति से कुछ ना कुछ सीखता रहता है। जीवन की छोटी छोटी घटनाएँ भी हमें शिक्षा प्रदान करती रहती हैं। इसी प्रकार व्यापक अर्थों में पाठ्यक्रम भी विभिन्न विषयों के पुस्तकीय ज्ञान तक सीमित न होकर अपने अंदर उन समस्त अनुभवों को समेटे रहता है, जिसे पुरानी पीढ़ी आने वाली पीढ़ी को हस्तांतरित करती रहती है। विषयों के लिखित व पुस्तकीय ज्ञान के साथ ही व्यापक पाठ्यक्रम में विभिन्न पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाएँ यानी कि को करिकुलम एक्टिविटीज़ भी समाहित होती हैं। संक्षेप में हम कह सकते हैं कि संकुचित अर्थों में पाठ्यक्रम को कुछ विषयों की सूची माना जाता है जिन्हें बालक विद्यालयों में पढ़ना होता है बालकों को। परंतु शाब्दिक या व्यापक व विस्तृत दृष्टिकोण से पाठ्यक्रम के अंतर्गत वे सभी क्रियाएँ आती हैं जिन्हें बालक विद्यालय में रहते हुए शिक्षक के संरक्षण में संपन्न करता है, फिर चाहे वे लिखित हों या क्रियात्मक। अब हम देखेंगे विद्यालय पाठ्यक्रम की परिभाषाएँ। डेफिनेशंस ऑफ़ स्कूल करिकुलम पाठ्यक्रम के अर्थ को और अधिक स्पष्ट करने के लिए प्रमुख विद्वानों द्वारा दी गई परिभाषाएँ इस प्रकार से हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कनिंघम के अनुसार पाठ्यक्रम कलाकार यानी शिक्षक के हाथ में एक यंत्र है जिसे वह अपनी सामग्री शिष्य को अपने आदर्श लक्ष्य के अनुसार अपने कला गृह यानी कि विद्यालय में मोड़ता है। It curriculum is a tool in the hands of the artist यानी teacher to mould his material pupil according to his ideal objective his studio यानी कि स्कूल। नेक्स्ट डेफिनेशन हम देख रहे हैं रुडियार्ड महोदय की। साथ ही, इनके साथ ही हैं वेट एवं कॉर्नबर्ग। इनके अनुसार जो डेफिनेशन दी गई है वह इस प्रकार से है, पाठ्यक्रम में व्यापक रूप में समस्त विद्यालयी वातावरण निहित है। इस वातावरण में विद्यालय द्वारा छात्रों को प्रदान किए जाने वाले समस्त कोर्स, क्रियाएँ, पाठन क्रियाएँ तथा समुदाय आते हैं।
Curriculum in its broader sense includes the complete school environment involving all the course activities, reading and associations furnished to the pupils in the school. Froebel महोदय के अनुसार पाठ्यक्रम को समस्त मानव जाति के ज्ञान एवं अनुभवों का सार समझना चाहिए। सीखने का विषय या पाठ्यक्रम पदार्थों, विचारों और सिद्धांतों का चित्रण है, ये कहा है फ्रॉबेल महोदय ने। ड्यूवी महोदय लिखते हैं जो कि उद्देश्यपूर्ण लगातार क्रियान्वेषण के साधन या बाधा के रूप में आते हैं, वह पाठ्यक्रम के अंतर्गत ही आते हैं। अब हम देखेंगे पाठ्यवस्तु का अर्थ, मीनिंग ऑफ syllabus. पाठ्यवस्तु में निर्धारित पाठ्य विषयों से संबंधित क्रियाओं का समावेश होता है। इस प्रकार पाठ्यवस्तु के अंतर्गत विषय वस्तु का विवरण शिक्षण के लिए तैयार किया जाता है और जिसे शिक्षक छात्रों को पढ़ाता है। अब हम देखेंगे परिभाषा यानी कि डेफिनेशन। हेनरी हैरेप के अनुसार पाठ्यवस्तु यानी कि syllabus केवल मुद्रित संदर्शिका है जो ये बताती है कि शिक्षकों यानी कि शिक्षक यानी कि जो टीचर्स हैं उनको छात्रों को क्या सिखाना है, या छात्रों को क्या सीखना है और छात्रों को क्या सिखाना है। पाठ्यवस्तु की तैयारी पाठ्यक्रम विकास कार्य का एक तर्कसंगत सोपान है। दूसरी परिभाषा हम देख रहे हैं यहाँ पर डॉक्टर डी के शर्मा के द्वारा दी हुई। syllabus किसी विषय से संबंधित सामग्री होती है जिसको छात्रों की सूचियों, आवश्यकताओं व निश्चित उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए बनाया जाता है। इसमें छात्रों का एक निश्चित स्तर तक मानसिक विकास होता है। पाठ्यक्रम की वास्तविक रूपरेखा को पाठ्यवस्तु द्वारा ही विस्तार मिलता है, जिससे शिक्षक एवं छात्र दोनों को ही जो है सफलता प्राप्त होती है। कहते हैं यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट है, यहाँ पर भी सीखने के अनुभवों में पाठ्यवस्तु का महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि इसी के माध्यम से क्रमबद्धता के साथ ज्ञान प्रदान किया जाता है और छात्र ज्ञान ग्रहण करते हुए आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे पाठ्यवस्तु एवं पाठ्यचर्या में अंतर, difference between syllabus and curriculum. पाठ्यक्रम के अंतर्गत वे सभी अनुभव अंतर्निहित हैं जिन्हें छात्र विद्यालयी जीवन में प्राप्त करता है तथा जिनमें कक्षा के अंदर और बाहर आयोजित की जाने वाली पाठ्य एवं पाठ्येतर क्रियाएं सम्मिलित होती हैं। यूनेस्को के एक प्रकाशन में पाठ्यचर्या व पाठ्यवस्तु के अंतर को स्पष्ट करते हुए कहा गया है कि पाठ्यचर्या अध्ययन के लिए विभिन्न विषयों कहें विषयों उनकी व्यवस्था क्रम का निर्धारण करता है। पाठ्यवस्तु यहाँ क्रम रहेगा, इसको ध्यान रखना होगा। पाठ्यवस्तु निर्धारित पाठ्य विषयों के शिक्षण के लिए अंतर्वस्तु उसके ज्ञान की सीमा छात्रों द्वारा प्राप्त किए जाने वाले कौशलों को जो है निश्चित करता है।
तथा इस प्रकार ये पाठ्यचर्या का एक परिष्कृत व विस्तृत रूप होता है। उदाहरण के लिए हाई स्कूल की पाठ्यचर्या में गणित को विषय के रूप में सम्मिलित किया जा सकता है, किंतु गणित विषय के अंतर्गत जिन उप विषयों यानी कि अंक गणित, बीज गणित, रेखा गणित की एक निश्चित पाठ्य सामग्री अथवा प्रकरणों को पढ़ाने के लिए निर्धारित किया जाता है, उसे गणित की पाठ्य वस्तु कहा जाएगा। इस प्रकार पाठ्य वस्तु का संबंध ज्ञानात्मक पक्ष के विकास से होता है, जबकि पाठ्यक्रम का संबंध बालक के संपूर्ण विकास से होता है। जैसा कि हम जानते हैं, syllabus पाठ्यक्रम का ही एक अंग है, अतः पाठ्यक्रम के सिद्धांत ही syllabus के सिद्धांत होते हैं, जिन पर एक दृष्टि डालना आवश्यक हो जाता है। पाठ्यक्रम का निर्धारण करते समय शिक्षा के उद्देश्यों को निश्चित कर लेना चाहिए, क्योंकि समय व परिस्थितियों के अनुसार शिक्षा व सामाजिक उद्देश्यों में परिवर्तन होता रहता है। इसलिए पाठ्यक्रम में उन्हीं विषयों एवं syllabus में उन क्रियाओं का समावेश होना चाहिए जो शिक्षा के उद्देश्यों के अनुकूल हों। वर्तमान समय में शिक्षा के उद्देश्यों उद्देश्य बालकों का शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, सांस्कृतिक एवं चारित्रिक विकास करने के साथ साथ उन्हें किसी उपयोग अथवा उत्पादन कार्य में निपुण करना भी है। अतः पाठ्यक्रम के निर्माण में इनके विकास हेतु कुछ सिद्धांतों को ध्यान में रखना चाहिए। अब कौन कौन से सिद्धांत वे हो सकते हैं, हम देखेंगे यहाँ पर पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत, प्रिंसिपल्स ऑफ curriculum कंस्ट्रक्शन, जीवन से संबंधित होने का सिद्धांत। पाठ्यक्रम निर्माण का सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत ये है कि पाठ्यक्रम में उन विषयों, क्रियाओं व वस्तुओं को सम्मिलित किया जाए जो बालक के भावी जीवन से व वर्तमान जीवन से संबंधित होने के साथ साथ उसके लिए उपयोगी भी हों। बालक को उन्हीं विषयों के अध्ययन करने से जीवन में सफलता मिल सकती है जो उनकी वर्तमान रुचियों, आकांक्षाओं व योग्यताओं के अनुरूप हों। उनके पाठ्यक्रम के अंतर्गत जीवन, कहीं अंतर्गत वर्तमान जीवन से संबंधित ऐसी विषय सामग्री व क्रियाएं हों जिनका अध्ययन करके वे अपने जीवन की समस्याओं से अच्छी तरह से सुलझ सकें। पाठ्यक्रम में जीवन की से जो असंबंधित क्रियाएँ होती हैं वह जीवन के लिए उपयोगी नहीं होती हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे शैक्षिक उद्देश्यों के अनुरूपता का सिद्धांत। शिक्षा के उद्देश्यों को पाठ्यक्रम के द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता है, अतः पाठ्यक्रम में इन उद्देश्यों को ध्यान में रखना चाहिए। बाल केंद्रितता या कहीं बाल केंद्रित शिक्षा का सिद्धांत, बच्चों की योग्यताओं क्षमताओं का इसमें ध्यान रखना चाहिए। अगर इन बातों का ध्यान नहीं रखा जाएगा तो पाठ्यक्रम का निर्माण ही व्यर्थ हो जाएगा, क्योंकि बालकों की समान योग्यताएँ एवं क्षमताएँ नहीं होती हैं। अब हम देखेंगे नेक्स्ट सिद्धांत, विविधता एवं लचीलेपन का सिद्धांत। यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट है, यहाँ पर आएगा लचीलेपन का सिद्धांत। तो पाठ्यक्रम में विविधता व लचीलेपन की आवश्यकता इसलिए भी है कि जिससे छात्र, उसे छात्रों की रुचियों, योग्यताओं, विभिन्नताओं, दृष्टिकोणों, मनोवृत्तियों और आवश्यकताओं के अनुरूप अनुकूल बनाया जा सके। बालकों पर अनुपयुक्त विषयों को लादने का प्रयत्न नहीं करना चाहिए, जिससे उनमें निराशा की भावना भी उत्पन्न हो सकती है। साथ ही सामान्य विकास में बाधा पड़ती है। हम देखेंगे अब अवकाश के सदुपयोग का सिद्धांत। जब अवकाश मिलता है तो छात्र क्या करें? अनावश्यक कार्यों में लग जाते हैं। अतः पाठ्यक्रम का निर्माण ऐसा होना चाहिए और syllabus में भी ऐसे बिंदु होने चाहिए जिससे कि उनके अवकाश के समय का जो है सदुपयोग हो जाए, जैसे खेल कूद आदि या सृजनात्मक कुछ कार्यक्रम हो सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सिद्धांत। जैसा कि हम जानते हैं कि कोई भी दो व्यक्ति एक से नहीं होते, भले ही जुड़वा भाई बहन ही क्यों ना हो। तो यहाँ जो पाठ्यक्रम निर्माण के समय में व्यक्तिगत विभिन्नताओं का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि प्रत्येक बालक की रुचियाँ, आवश्यकताएँ, योग्यताएँ भिन्न होती हैं। अब हम देखेंगे सामुदायिक जीवन से संबंध का सिद्धांत। पाठ्यक्रम का सामुदायिक जीवन से स्पष्ट संबंध होना चाहिए। पाठ्यक्रम में इस जीवन का महत्वपूर्ण विशेषताओं की व्याख्या भी होनी चाहिए और महत्वपूर्ण क्रियाओं के संपर्क में भी छात्रों को लाना चाहिए तथा इसका अर्थ ये है कि पाठ्यक्रम में उत्पादक कार्यों को महत्वपूर्ण स्थान देना चाहिए, क्योंकि ये कार्य व्यवस्थित मानव जीवन का आधार है। इसके अतिरिक्त पाठ्यक्रम स्थानीय आवश्यकताओं और परिस्थितियों को ध्यान में रखकर बनाना चाहिए। अब हम देखेंगे उपयोगिता का सिद्धांत। इसके अनुसार पाठ्यक्रम में उन्हीं विषयों को स्थान देना चाहिए जो बालक के भावी जीवन में काम आ सकें और व्यर्थ जो विषय हैं उनको हटा देना चाहिए। नन महोदय मानते हैं कि मनुष्य अपने बच्चों को केवल ज्ञान प्रदर्शन के लिए व्यर्थ की बातें सिखाना नहीं चाहता, बल्कि ये चाहता है कि बालकों को ऐसी बातें सिखाई जाएँ जो उसके जीवन के लिए उपयोगी हों। क्यों उपयोगी हैं और क्यों अनुपयोगी हों, ये समय विशेष की विचारधारा निश्चित करती है, क्योंकि एक समय के जो उपयोग होते हैं दूसरे समय में वो अनुपयोगी भी हो सकते हैं। अब हम देखेंगे व्यापक दृष्टिकोण का सिद्धांत। पाठ्यक्रम संकीर्ण सोच पर आधारित नहीं होना चाहिए, बल्कि व्यापक दृष्टिकोण पर आधारित होना चाहिए। विद्यार्थियों की सोच, ताकि विद्यार्थियों की सोच जो है संकीर्ण ना रहे और व्यापक बन सके। अब हम देखेंगे संगठन का विकास। पाठ्यक्रम में छात्रों को विभिन्न विषयों का ज्ञान प्रदान करना किया जाना चाहिए। एक अच्छे पाठ्यक्रम में सभी विषयों का संगठन अति आवश्यक है, क्योंकि प्रत्येक विषय का उद्देश्य विद्यार्थियों का संपूर्ण विकास करना होता है। अब हम देखेंगे रचनात्मक एवं सृजनात्मक शक्तियों के उपयोग का सिद्धांत। बालकों को रचनात्मक प्रवृत्ति बालकों में जो है अधिक होती है, वे कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। पाठ्यक्रम में ऐसे अवसर प्रदान किए जाने चाहिए जिससे कि उनकी रचनात्मक एवं सृजनात्मक शक्तियों का अधिक से अधिक प्रयोग किया जा सके।
इस संबंध में रेमंड महोदय लिखते हैं, जो पाठ्यक्रम वर्तमान एवं भविष्य की आवश्यकताओं के लिए उपयुक्त है, उसमें निश्चित रूप से रचनात्मक विषयों के प्रति निश्चित सुझाव होना चाहिए। खेल एवं कार्य की क्रियाओं के अंतर संबंध का सिद्धांत। बालक खेल की क्रियाओं में बहुत अधिक रुचि रखते हैं, किंतु कार्य के प्रति वैसी रुचि प्रदर्शित नहीं करते। इसका कारण खेल द्वारा उसे आनंद की अनुभूति मिलती है। तो पाठ्यक्रम निर्माण में इस बात पर बल दिया जाना चाहिए कि ज्ञान संबंधी क्रियाओं में भी बालकों को खेल की क्रियाओं के समान भी, समान ही आनंद प्राप्त हो सके। अब हम देखेंगे संस्कृति एवं सभ्यता के संरक्षण का सिद्धांत। पाठ्यक्रम ऐसा होना चाहिए जिससे कि हमारी संस्कृति की सुरक्षा हो सके, आगे बनी रह सके तथा सभ्यता भी बनी रह सके। ऐसा ना हो कि हमारी संस्कृति का संरक्षण ही समाप्त हो जाए। अब हम देखेंगे अग्रदर्शिता का सिद्धांत। पाठ्यक्रम निर्माण के प्रथम सिद्धांत के अनुसार पाठ्यक्रम में उन्हीं विषयों एवं क्रियाओं को समाविष्ट करना चाहिए जो बालक के जीवन से संबंधित हैं।